हाय फ्रेंड्स, सलाम, आदाब, सत श्री अकाल। स्वागत है आपका आपके अपने channel Technical India SMMK में। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोगों के रेगुलरली कमेंट्स मेरी Videos पे आ रहे हैं, तो भाई मुझसे तो ऐसा नहीं होता कि आपके कमेंट्स आए मैं उनके आंसर ना दूँ। मोस्टली कि मैं आंसर मतलब यूट्यूब पर ही दे देता हूँ, और अब जो आंसर्स बहुत बड़े बड़े हैं उनको उस पर नहीं दे सकता, तो मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। सो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं, और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि अगली अपडेट्स आप। सो फ्रेंड्स, चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए Technical India SMMK YouTube channel को और बेल आइकन को दबाइए जिससे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी Videos आपको मिले सबसे पहले।
सो फ्रेंड्स, मैंने आप लोगों के कमेंट्स के स्क्रीनशॉट ले लिए हैं और उन कमेंट्स के मैं आपको आंसर देने जा रहा हूँ। सो फ्रेंड्स, जो पहला क्वेश्चन है अभी तिरपन मिनट पहले किया था दिव्या त्रिवेदी जी ने, फॉरगेट पासवर्ड करने में प्री मैट्रिक का क्यों मांग रहा है, प्लीज़ टेल मी। देखिए दिव्या जी, आपका जो ये फॉरगेट करने का ऑप्शन आ रहा है, नीचे दोनों के आते हैं, पोस्ट मैट्रिक का भी आता है और प्री मैट्रिक का भी आता है, तो आप उसमें पोस्ट मैट्रिक सर्च मतलब जो आपका है आप उसको क्लिक कर दीजिए तो आपका फॉरगेट पासवर्ड हो जाएगा। और मैंने एक वीडियो भी बना रखी है फॉरगेट पासवर्ड की, तो आप उसको भी जाकर देख सकते हैं, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन लेते हैं जो राजेश गुप्ता भाई ने पूछा है, सर मेरा भी सस्पेक्ट शो कर रहा था लेकिन अब सस्पेक्ट एंड रिमार्क में ऑल डेटा करेक्ट दिखा रहा है, क्या ये सही हो गया है? जी भाई बिल्कुल सही हो गया है। अगर आपका वेरीफाइड हो गया और रिकमेंडेड कर दिया गया है डिस्ट्रिक्ट Scholarship कमेटी को, और डी डब्ल्यू ओ में रिमार्क आ गया है या वेरीफाइड आ गया है या कुछ भी उस पर लिखा हुआ आ गया है सही, तो इसका मतलब आपका फॉर्म ठीक है, क्योंकि सस्पेक्ट वालों का ऐसे ही दिखा रहा है, मगर ऊपर सस्पेक्ट ही दिखा रहा होगा आपके में, सभी के में दिखा रहा है वो, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं जितिन मौर्य जी से, सर मेरे फॉर्म मेरा फॉर्म कॉलेज में सबमिट नहीं हुआ, क्या मेरी Scholarship नहीं आएगी, प्लीज़ सर बता दिए बता दें। जितिन मौर्य भाई देखिए, अगर आपका फॉर्म शुरू में ही कॉलेज में नहीं जमा होगा, Scholarship आना मुश्किल है, क्योंकि जो Scholarship आती है वो पहले कॉलेज वाले फॉर्म को वेरीफाई कर कर फॉरवर्ड करते हैं Scholarship कमेटी को, तभी Scholarship आ सकती है। तो आपकी मुश्किल है क्योंकि आपका फॉर्म कॉलेज से ही नहीं गया होगा। विवेक कुमार शुक्ला भाई, सर मेरा नाइन जनवरी को डिस्ट्रिक्ट से वेरीफाई हो गया था, बट आज स्टेटस चेक किया तो सस्पेक्ट बता रहा है विदाउट रीज़न। विवेक भाई देखिए, पहले आप ये चेक करिए आपका वेरीफाइड एंड रिकमेंडेड कर दिया गया है या नहीं कर दिया गया डिस्ट्रिक्ट Scholarship कमेटी से, और डी डब्ल्यू ओ वेरीफाइड लिखा हुआ है या इससे रिलेटेड कुछ भी लिखा हुआ है या नहीं। अगर आपका लिखा हुआ तो आपका फॉर्म बिल्कुल ठीक है, क्योंकि सस्पेक्ट अभी भी शो कर रहा है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो आरती राठौर जी ने किया है। सर मेरे मैंने अपना एनरोलमेंट नंबर करेक्शन करके अपने कॉलेज में जमा कर दिया है, फिर भी मेरा फॉर्म रिजेक्ट कर दिया है, क्या सर मेरा सही होगा? आज लास्ट डेट है, क्या सर मेरी Scholarship Aayegi या नहीं, प्लीज़ रिप्लाई। देखिए आपका किस वजह से रिजेक्ट किया गया आप ये चेक की, कहीं आप एक साथ दो कोर्सेज तो नहीं कर रही, आपने यूपी की और नेशनल की दोनों Scholarship एक साथ फिल कर दी हो, ऐसी आपने कुछ गलती करी हो, आप ये चेक कीजिए, ठीक है। और अगर जैसे कि आपका वेरीफाइड और रिकमेंडेड हो गया तो शायद आ सकती है आपकी Scholarship, वैसे मुश्किल है क्योंकि रिजेक्ट ही हो गया है आपका फॉर्म।
उमेश कुशवाहा भाई, मैं बीकॉम कर रहा हूँ, मुझे मेरी Scholarship देखने में परेशानी हो रही है और मुझे मेरा पासवर्ड भी नहीं पता। देखिए उमेश भाई, मैंने वीडियो बना रखी है Scholarship से रिलेटेड और कि आपका फॉरवर्ड पासवर्ड किस तरह से करते हैं, तो आप उसे जाकर देख लीजिए। इसका आई बटन में मैं आपको लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से भी चेक कर सकते हैं, ठीक है। शक्या अनिल बुद्धा भाई ने पूछा, सर स्टेटस ऐसा ही दिखा रहा है बट मैसेज नहीं आ गया है Scholarship कमेटी से। देखिए अगर स्टेटस ऐसा ही दिखा रहा है, verified and recommended by district scholarship committee और डी डब्ल्यू ओ से वेरीफाइड है, तो नो प्रॉब्लम, ये सबका ऐसा ही शो कर रहा है। सॉरी फ्रेंड्स, कॉल आ गई। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं जो हिमांशु गोस्वामी जी ने पूछा है, सर मेरा फॉर्म ओपन नहीं हो रहा है, क्या करूं? बिल्कुल हो जाएगा ओपन, आप इसे यूसी ब्राउज़र में खोल लीजिए। तीनों कमेंट्स एक ही जैसे हैं, शुभम शर्मा जी के और मिस्टर अखिल जी के और हिमांशु गोस्वामी के। आप लोग अपना यूसी ब्राउज़र यूज़ करिए, क्योंकि बहुत से ऐसे पेजेस होते हैं जो क्रोम में नहीं खुल पाते हैं या ओपरा मिनी में नहीं खुल पाते हैं, वो यूसी ब्राउज़र में ओपन हो जाते हैं। तो आप यूसी ब्राउज़र का यूज़ करिए, उसमें खुल जाएगा ईजिली। अब बात करते हैं तालिब भाई ने क्वेश्चन पूछा, मेरे पास मैसेज आ गया है और वेरीफाइड बता रहा है और रिमार्क में फॉरवर्ड बता रहे हैं, क्या मतलब हुआ? बिल्कुल भाई तालिब भाई, बिल्कुल ठीक है आपका फॉर्म और वेरीफाइड हो गया और रिकमेंडेड कर दिया डिस्ट्रिक्ट Scholarship कमेटी से और डी डब्ल्यू ओ में मतलब डिस्ट्रिक्ट वेलफेयर ऑफिसर से वेरीफाइड हो गया, इसका मतलब ये है, ठीक है। रिमार्क का मतलब ये है कि रिमार्क डी डब्ल्यू ओ कि आपका फॉर्म यहाँ से ठीक होके आगे की तरफ चल दिया है, ठीक है। इंजीनियर एस के डी भाई ने पूछा, सर मैं C B S E board से हूँ, मेरा डी डब्ल्यू द्वारा वेरीफाई हो गया है। बिल्कुल ठीक है भाई, नो प्रॉब्लम, अगर डी डब्ल्यू ओ से वेरीफाइड हो गया है, ठीक है। ठाकुर इंटरनेट भाई ने पूछा, गुड जॉब, शुक्रिया भाई बहुत बहुत। और आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट भाई, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करिए, दस दस पंद्रह पंद्रह हज़ार व्यूज़ आते हैं मगर सब्सक्राइब कोई नहीं करता, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करिए भाई लोग, ठीक है। जायसवाल सपना जी, मेरा सब कुछ करेक्ट है फिर भी रिजेक्ट कर दिया गया, what to do? देखिए आपका फॉर्म किस वजह से रिजेक्ट हुआ है पहले ये बताइए कि आपका मतलब कॉलेज से ही फॉरवर्ड नहीं हुआ या कॉलेज से फॉरवर्ड हुआ या डिस्ट्रिक्ट वेलफेयर ऑफिसर की तरफ से रिजेक्ट हुआ है, ठीक है। सुरेश कुमार सर, मेरा डी डब्ल्यू वेरीफाइड दिखा रहा है बट स्टेटस सस्पेक्ट दिखा रहा है। बिल्कुल ठीक है भाई, don't worry, क्योंकि अभी जिनका सस्पेक्ट था उनका जो वेरीफाइड हुआ ऊपर उनके में सस्पेक्ट ही दिखा रहा है, मगर नीचे से वेरीफाइड करके रिकमेंड कर दिया है डिस्ट्रिक्ट Scholarship कमेटी को। भाई बैंक वेरीफाइड नहीं हुआ, भाई बैंक वेरीफाइड नहीं हुआ तो उसका मतलब या तो आपका I F S C और बैंक का जो अकाउंट नंबर है वो कॉलेज से ही गलत फॉरवर्ड हुआ है या फिर आप अपने बैंक में ट्रांजैक्शन काफ़ी महीनों से नहीं की है। सचिन दिवाकर, thanks bro, शुक्रिया भाई बहुत बहुत। आयुषी कसेरा, कौन सा रजिस्ट्रेशन नंबर एंटर करना है जो हमें एडमिशन के टाइम पर मिला था? आयुषी जी आप किस चीज़ का पूछ रहे हैं, मतलब कि जो लॉगिन कर रहे हैं अपना फॉर्म उसके लिए पूछ रहे हैं? अगर आपको लॉगिन करने के लिए पूछ रहे हैं तो जिस टाइम आपने Scholarship का फॉर्म भरा हो तो आपकी चौदह या पंद्रह संख्या की एक डिजिट मतलब नंबर मिला हो वो आपको डालना है, ठीक है। रामेश सिंह सर मेरा remark D W genuine student बता रहा है, स्टूडेंट रिजल्ट सस्पेक्ट बता रहा है। बिल्कुल ठीक है भाई, सस्पेक्ट तो सभी का बता रहा है, जिनका अब फॉरवर्ड हुआ है वेरीफाइड हो गया उनके में सबके में सस्पेक्ट है, मगर ये बिल्कुल ठीक है। भाई मेरा स्टेटस शो नहीं हो रहा, पोस्ट मैट्रिक का है, रेड रेड दिखा रहा है, क्या करूँ, प्लीज़ हेल्प। भाई यूसी ब्राउज़र में खोलिए और मैंने वीडियो भी बना रखी है, आपको आई बटन में वीडियो मिल जाएगी, how to check UP scholarship status, उसके थ्रू आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं।
अब बात करते हैं सर, आज मैंने स्टेटस चेक किया, ये पूछे तरुण सिंह जी ने पूछा है, सर आज मैंने अपना स्टेटस चेक किया तो उस पर वी आर सॉरी लिखा आ रहा है, ओपन नहीं हो रहा है, मेरी Scholarship में सस्पेक्ट था। तरुण भाई देखिए, मैंने आपको पहले भी शायद कमेंट मैंने आंसर दे चुका हूँ आपको, और बहुत से लोगों को मैंने ये बताया है कि आप लोग यूसी ब्राउज़र का प्रयोग करिए, यूसी ब्राउज़र में ईजिली खुल जाता है, तो आप इस यूसी ब्राउज़र से ओपन करके चेक करिए। Scholarship कैसे चेक करें हमारे खाते में आई है या नहीं, भाई इसकी वीडियो मैं कल या परसों को अपलोड कर दूंगा कि आपको Scholarship किस तरह से चेक करनी है, ठीक है। वो लंबा प्रोसेस है तो मैं बता देता हूँ। पी एफ एम एस पे, वैसे पी एफ एम एस के थ्रू आप चेक कर सकते हैं, मैं इसकी वीडियो कंप्लीट दे दूँगा आपको कल या परसों को, ओके। इन भाई ने पूछा, इनका नाम स्क्रीनशॉट में नहीं आया है, इनका है क्वेश्चन, सर मेरा अभी सस्पेक्ट रीज़न ये है, enrolment not number not match, ठीक है, ये सब है। मैसेज भी आया मोबाइल में और ये दिखा रहा है remark of D W verify. बिल्कुल ठीक है भाई, अगर रिमार्क ऑफ डी डब्ल्यू और डिस्ट्रिक्ट वेलफेयर ऑफिसर आपका फॉर्म जो है वेरीफाई होकर रिकमेंड कर दिया डिस्ट्रिक्ट Scholarship कमेटी, तो बिल्कुल ठीक है। भाई मेरे फ़ोन पे मैसेज आ गया है वेरीफाइड का और स्टेटस में स्क्रूटनी रिजल्ट सस्पेक्ट बता रहा है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं? अगर देखिए फॉर्म पे आपके स्क्रूटनी रिजल्ट सस्पेक्ट बता रहा है और अगर आपको वेरीफाइड एंड रिकमेंडेड नहीं हुआ तो प्रॉब्लम है, और अगर verified and recommended district scholarship committee कर देगा तो नो प्रॉब्लम। भाई प्लीज़ कॉल करो हमको, हम आपको अपना नंबर दे रहे हैं, यहाँ समाज कल्याण वाले ले, नहीं ले रहे हैं। देखिए सुमित भाई, अगर आपके समाज कल्याण वाले नहीं ले रहे हैं फॉर्म तो इसमें तो हम कुछ भी नहीं कर सकते, क्योंकि भाई उनके मूड के ऊपर होता है कि वो फॉर्म लें ना लें, क्योंकि मैं भी एक दो बार गया तो मेरा नहीं लिया था, मगर तीसरी बार जब गया बहुत रिक्वेस्ट की तब जाके उन्होंने लिया था। सर मैं डी फार्मा का स्टूडेंट हूँ, मेरा स्टेटस कैसे चेक होगा? मैंने वीडियो डाल रखी है how to check U P scholarship status, आपको आई बटन में इसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप जाके चेक कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स ये थे आज के कमेंट्स से पंद्रह घंटे पहले तक ये सारे कमेंट्स मैंने ले लिए हैं। सो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिएगा, और अगर, और अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा। Thank you friends, have a nice day.